आज हम बताएंगे ववसीर से पीडित लोग किन चीजों का सेवन करें जिन लोगों को ववसीर है वह है क्या खाएं आपको बताएदे कि यह है एक ऐसा रोग है जो किसी भी उमर के वक्ति को हो सकता बावसीर से पीबित लोगों को समझ नहीं आता कि आहर में क्या खाएं और क्या नहीं गलत खानपान होने के कारण बावसीर की समस्या वहने लगती है बहुत से लोग मल ना त्यागने की वज़े से करीम या दवा का उप्योग करते हैं आपको बताते कि दवा पर निरूर होने की बजाए अपने बहुजन में बदलाव करने की जरूरत होती है चलिए आज हम बताएंगे आपको किंचीजो का सेवन करना चाहिए ववसीर में ववासीर के बारे में आपको पता है मगर ये नहीं पता कि आपको किन चीजों का सेवन करना चाहिए ववासीर मल त्यागने में परेशानी का सामना करना पड़ता है चिकतिसक ववासीर से पिडित लोगों को फाइवर युक्त आहर का सेवर करने की सला देते हैं फाइवर मल त्यागने किरिया को सरल बनाता है, इसलिए आपको फाइवर का सेवन करना चाबी ज्यक्ता है जैसे आपको पताते है की चाइज जोगा रक्त सताव को कम करता है वावसीर को बढ़ने से रोकने रोकता है आपको बताए कि रक्त वाहिनियों में मल लोकने के कारण जलन को कम करता है अगर आप ब्रॉकली का सेवन करते हैं तो यह आपको बहुत ही फायता करेगा ब्रॉकली का सेवन कुछ लोगों को नहीं पता होता कि अनाज के क्या-क्य फाइदे होते हैं दोस्तों आपको पता दे कि अगर आप अनाज सामिल करते हैं तो यह matched div corta अनाज का अची मात्रा में favor उपास्तित होता है जो कि वावासीर के लिए बहुत ही फाइदमन्द था जो मल को नरम बनाता है और कबज होने नहीं देता अनाज में दलिया वे गेहूं वावासीर में उप्युक्त माना जाता है वावासीर में क्या खाना सही होता है यह सोच सभी की दिमाग में आती है तो आपको बता दे कि फलिया का सेवन करना फायदमन होता है फलियों में अच्छी माताय में फायवर होता है जो बावासीर की समस्या को कम करता है जैसे कि पहले भी बताया फायवर मल को नरम करने में मरत करता है जो बावासीर के लक्षनों को कम करता है बावसीर के मरीजों को भोजन में सिमला मिर्च को जरूर सामिल करना चाहिए कुछ लोगों का मानना है कि समला मिर्च बावसीर के लेक्षनों को कम करने में मदद करती है इसलिए बावसीर की समस्या होने पर समला मिर्च का सेवन करना चाहिए वावसीर में सबजियों का सेवन किया जाता है इसमें एक सबजी फिक्सवास है जिसमें कुछ ऐसे गुन मौझद होते हैं जो वावसीर की समस्या को कम करने में बहुत फायदमन्द होते हैं आपको बताते कि बावसीर में मरीजों को अधिक मातरा में तरफ पधार्त का शेवर्ण करना चाहिए एक दिन में कमसे कम 7-8 गिलास पानी पीना चाहिए इसके अलावा फलों के जूस जैसे गाजर या से जैसी जूस भी पी सकते हैं आपको बताते कि ऐसा माने जाता है कि करवा पराहथ लेने से बावासिर की समासिय कम होने लगती है दोस्तों गर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आई है तो चैनल को दुरू सब्सक्रीक करें और वीडियो को लाइक जिरू करें है तो समंद वीडियो हमारे चैनल पर आती रहती है